24 घंटे के अंदर हत्या का खुलासा, हत्या करने वाला अभियुक्त आला कत्ल एक अदद गहदाला सब्बल के साथ गिरफ्तार। दिनांक 25 अक्टूबर 2024 दिन शुक्रवार को अमेठी जिले के संग्रामपुर थाना क्षेत्र की रिपोर्टिंग चौकी टीकरमाफी अंतर्गत टीकरमाफी गांव के ही रहने वाले जयराम प्रजापति पुत्र रामनरेश की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई थी, जिसमें ग्रामीणों द्वारा ये बताया गया था कि जयराम की मौत जंगली जानवर के काटने से हुई थी। ग्रामीणों ने ही नहीं, यहां तक कि ग्राम प्रधान प्रतिनिधि ने भी बताया कि यह जंगली जानवर और कुछ नहीं बल्कि जंगली भेड़िया है, जबकि इसके पीछे की कहानी कुछ और ही निकली। इस घटना में सबसे बड़ी बात तो यह है कि हत्यारे ने ही हत्या करने के बाद गांव में जंगली भेड़िए की बात फैला दी और लोगों को विश्वास भी हो गया। लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट और पुलिस की जांच में दूध का दूध पानी का पानी हो गया। दिनांक 26 अक्टूबर 2024 को वादी मनीष कुमार प्रजापति पुत्र स्वर्गीय जयराम प्रजापति निवासी टीकरमाफी थाना संग्रामपुर जनपद अमेठी द्वारा थाना संग्रामपुर पर लिखित तहरीर दी गई कि दिनांक 25 अक्टूबर 2024 को प्रार्थी के पिता जयराम प्रजापति पुत्र स्वर्गीय रामनरेश प्रजापति का शव टीकरमाफी कस्बा के समीप तलिया की बाग में मिला था, जिसके संबंध में प्रार्थी के चाचा अरुण कुमार प्रजापति की तहरीर पर थाना संग्रामपुर पुलिस द्वारा शव को पोस्टमार्टम हेतु भेजा गया था। मेरे पड़ोसी शिवशंकर विश्वकर्मा पुत्र शिवराम विश्वकर्मा निवासी ग्राम टीकरमाफी थाना संग्रामपुर जनपद अमेठी मेरे पिताजी से नाराज रहते थे। मुझे पूर्ण विश्वास है कि मेरे पिताजी की हत्या मेरे पड़ोसी शिवशंकर द्वारा की गई है। उक्त सूचना पर थाना संग्रामपुर पर मुकदमा अपराध संख्या एक सौ इक्यानवे बटा चौबीस धारा एक सौ तीन एक भारतीय न्याय संहिता बनाम शिवशंकर विश्वकर्मा उपरोक्त पंजीकृत किया गया। इसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मृत्यु का कारण एंटीमॉर्टम इंजरी आने पर नामजद अभियुक्त की गिरफ्तारी हेतु पुलिस अधीक्षक अमेठी अनूप कुमार सिंह द्वारा टीमों का गठन कर आवश्यक आदेश निर्देश दिए गए थे। उक्त अभियुक्त की गिरफ्तारी के क्रम में दिनांक 27 अक्टूबर 2024 को ईश नारायण मिश्रा प्रभारी निरीक्षक थाना संग्रामपुर जनपद अमेठी मैं हमराह कस्बा टीकरमाफी में मौजूद थे कि स्वॉट सर्विलांस टीम प्रभारी उप निरीक्षक अनूप कुमार सिंह मैं हमराह मौके पर आ गए। पुलिस टीम द्वारा आरोपी के धरपकड़ के बारे में बातचीत की जा रही थी कि तभी मुखबिर द्वारा सूचना मिली कि आरोपी शिवशंकर विश्वकर्मा मिश्रौली रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़कर कहीं भागने की फिराक में है। इस सूचना पर पुलिस टीम द्वारा मिश्रौली रेलवे स्टेशन के पास पहुंचकर हिकमत अमली से उक्त व्यक्ति को पकड़ लिया गया। नाम पता पूछने पर अपना नाम शिवशंकर विश्वकर्मा पुत्र शिवराम विश्वकर्मा निवासी ग्राम टीकरमाफी थाना संग्रामपुर जनपद अमेठी उम्र करीब 25 वर्ष बताया। पूछताछ में गिरफ्तार अभियुक्त शिवशंकर विश्वकर्मा ने बताया कि जयराम प्रजापति मृतक मेरे पड़ोसी थे जो मेरे परिवार की महिलाओं के प्रति बुरी नज़र रखते थे, जिससे मैं दुखी रहता था।
दिनांक 25 अक्टूबर 2024 की दोपहर को समय करीब दो बजे मैं अपने खेत के किनारे बाँस गाड़ने के लिए गहदाला सब्बल से गड्ढा खोद रहा था। तभी जयराम प्रजापति तलिया की बाग में भैंस चरा रहे थे। उस समय वहाँ कोई नहीं था। सुनसान होने पर मौका पाकर मैंने जयराम प्रजापति को पीछे से गहदाले से मारा तो वह जमीन पर गिर गए। बचने के लिए झाड़ियों में भागे तो मैंने दोबारा उनके सिर पर गहदाले से मार दिया, जिससे जयराम प्रजापति की मृत्यु हो गई। जिसके उपरांत मैंने गहदाले को झाड़ियों में छिपा दिया। पकड़े जाने से बचने के लिए बाहर आकर जोर जोर से शोर मचाया कि एक आदमी को जंगली जानवर जो भेड़ियानुमा था खींचकर झाड़ियों में ले गया। तभी बकरी चरा रहे और गाँव के कुछ अन्य लोग मौके पर आ गए, जिन्हें मैं इधर उधर घुमाने के उपरांत जयराम प्रजापति के शव को झाड़ियों में दिखाया तो लोग उनके शव को बाहर लाए। अभियुक्त की निशानदेही पर घटनास्थल के पास झाड़ियों से आला कत्ल एक अदद गहदाला सब्बल बरामद किया गया। इस घटनाक्रम में गिरफ्तारी और बरामदगी के आधार पर मुकदमा उपरोक्त में धारा दो सौ अड़तीस भारतीय न्याय संहिता की बढ़ोतरी कर थाना संग्रामपुर पुलिस द्वारा अग्रिम विधिक कार्यवाही की जा रही है।
दिनांक 25 दस दो हज़ार चौबीस को थाना संग्रामपुर के तलिया बाग में एक व्यक्ति का शव मिला था। शव के पोस्टमार्टम रिपोर्ट एवं परिजनों से प्राप्त तहरीर के आधार पर सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करते हुए प्रकाश में आए अभियुक्त शिवशंकर विश्वकर्मा को आला कत्ल सब्बल के साथ गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय रवाना किया जा रहा है। पूछताछ में अभियुक्त ने बताया कि मृतक मेरा पड़ोसी है, जो मेरी घर की महिलाओं के प्रति बुरी नज़र रखता था। इसी बात से दुखी होकर मैंने उसकी हत्या कर दिया था। पकड़े जाने से बचने के लिए शोर मचाया था कि एक आदमी को जंगली जानवर मारकर झाड़ियों में उठा ले गए हैं।